नमस्कार, मैं परम पवार पाठशाला के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। हमारा बुकलेट सॉल्यूशन की अपन बात कर रहे थे। आज जो अपना आईए का बुकलेट में सॉल्यूशन है वो तीसरा जो आपका मॉक पेपर हुआ था, बुकलेट नहीं मॉक पेपर का सॉल्यूशन अपन कर रहे थे ना। मॉक पेपर में सॉल्यूशन में अपन तीसरा पेपर है अपना आज, है ना। कल हमने सेकंड जो पेपर है उसका सॉल्यूशन किया था, ठीक है। जितने आपके मॉक पेपर हो गए हैं उनका अपन सॉल्यूशन कर रहे हैं। अपन यहाँ फंडामेंटल वाला जो सेक्शन है, जो फंडामेंटल में क्वेश्चन आते हैं वो डिस्कस कर रहे हैं। प्लस आपके फंडामेंटल में जैसे सब्जेक्ट आते हैं, मेजर डेवलपमेंट हो गया, नंबर सिस्टम हो गया, ठीक है, इन सारों को अपन यहाँ कवर कर रहे हैं। अलग से फिर अपन जो सारे ये जो पेपर हुए हैं, जो मॉक पेपर, इनका सारों का एक कंबाइन अपन सारे जो एमएस ऑफिस के क्वेश्चन है इनका सॉल्यूशन अपन सारों का एक साथ कर देंगे। क्लियर? तो आपके ये जो पूरा बुकलेट ये जो है मॉक पेपर का सॉल्यूशन ये हो जाएगा। तो एक बार सभी का स्वागत है भाई। निशा नागर, आरिफ खान, बजाओ गेमिंग, सूरज पवार, कटारिया ग्रल, कैलाश राठौड़, किरण कुमारी, निशा नागर, बिल्कुल सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई। स्टार्ट करते हैं। आपकी स्क्रीन पे फर्स्ट क्वेश्चन है, चलो आपका आंसर देना है उसका। अच्छा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। Rajasthan has become which state to integrate national crop insurance portal with revenue record e Dharti. एक रेवेन्यू रिकॉर्ड के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया था राजस्थान, राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल का राजस्व रिकॉर्ड ई धरती के साथ इन इंटीग्रेशन करने वाला कौन सा राज्य बन गया है? ठीक है, वो क्या किया है कि राजस्व रिकॉर्ड ई धरती के साथ इंटीग्रेशन कर रहा है, ठीक है, राजस्थान वो कौन सा स्टेट बन गया? बिल्कुल सतीश, सुनील मीणा, मिस्टर जयपुर, गुंजन मोदी, सुनीता गीता, रितु प्रजापत, किशु चौधरी, बिल्कुल सभी का स्वागत अभी, ठीक है। चलो बताओ, अच्छा क्वेश्चन है मेजर डेवलपमेंट का। आपके जो आईए है suchna sahayak में दस क्वेश्चन मेजर डेवलपमेंट से पूछे जाएंगे और आपको बताना है भाई इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से मुझे आंसर दें। तो आपका जो राजस्थान जो स्टेट है वो एक प्लेटफॉर्म है जो लॉन्च किया गया था ई धरती, ठीक है, क्या नाम था? ई धरती, ठीक है। जैसे यहां इसमें आपको, जैसे आप अपने खेत का, अपनी जमीन का नक्शा वगैरह, जमाबंदी क्या देख सकते हो, जमाबंदी वगैरह वो भी आपको उपलब्ध हो रही थी। तो इसके लिए आपका जो इसमें नाम था उसका अपना खाता भी नाम था उसका, ठीक है, अपना खाता नाम से भी आपको ये मिल रहा था। तो अपना जो राजस्थान का जो स्टेट है वो तीसरा स्टेट है, ठीक है, जो उसकी पोजीशन अगर आपको पूछी गई है तो वो इंटीग्रेशन करने वाला राजस्थान तीसरा जो स्टेट हो गया है।
हाँ बिल्कुल मिस्टर जयपुर, देखना चाहिए तो सॉल्यूशन, उसमें कोई गलत बात थोड़ी ना है, ठीक है। चलो डेविल, अंबिका सोनी, चलो बिल्कुल स्वागत है भाई। मोटिवेशन डाउन होता जा रहा है, मोटिवेशन डाउन नहीं करना है, मोटिवेशन हम बढ़ा देंगे भाई, ठीक है। सारा काम करते हैं आपका, मोटिवेशन भी बढ़ाते हैं। Which will be the first institute in the state to offer online MBA degree course, ठीक है। ऑनलाइन MBA डिग्री कोर्स करने वाला पहला जो इंस्टीट्यूट है राजस्थान में कौन सा है? क्वेश्चन अच्छा है। ऑनलाइन आप क्या कर सकते हो, MBA की डिग्री कर सकते हो, वो भी क्या है, ऑनलाइन आप मोड में MBA की डिग्री कर सकते हो, ठीक है, डिग्री की जा सकती है। तो उसके लिए कौन सा जो इंस्टीट्यूट है, ठीक है, बताना है आपको। INVU Jodhpur, ठीक है, वर्धमान, ठीक है, ये कोटा वाला है, ओपन वाला, या IIM Udaipur है, या फिर IIT Jodhpur है। ऑनलाइन MBA आपको उपलब्ध करवाने वाला पूछा गया है। अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं भाई, ऑनलाइन आपको MBA की डिग्री जो मिल रही है उसके लिए पूछा गया। अच्छा क्वेश्चन भाई, जल्दी से फास्ट आंसर दें, ऐसे कैसे काम चलेगा। आपकी एग्जाम आपको पता है 21 जनवरी फिक्स है, कुछ दिनों में शेड्यूल आपका जो आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो IIT Jodhpur है वो आपका क्या है कि भाई ऑनलाइन आपको डिग्री प्रोग्राम उपलब्ध करवाने वाला पहला संस्थान है, ठीक है। तो IIT आपकी जोधपुर है, तो यहाँ ए है वो मेरा करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। हाँ सर, मैं ऑफलाइन बैच का स्टूडेंट हूँ, ठीक है, बिल्कुल मिस्टर जयपुर, अच्छी बात है। चलो रीना अलोरिया, बिल्कुल स्वागत है भाई, आगे चलते हैं। चलो, राज्य के किस जिले में बढ़ती हुई आत्महत्या को रोकने के लिए एंटी हैंगिंग डिवाइस सिस्टम का उपयोग किया जाएगा? देखो, in which district of the state will anti hanging device system, ध्यान देना जो आपको यहां दिखाई दे रहा है, anti hanging device system be use to prevent increasing suiciding, ठीक है। सुसाइड्स जो केस होते हैं ना, उनके लिए, उनको कम करने के लिए एक सिस्टम तैयार किया गया, एंटी हैंगिंग डिवाइस सिस्टम का प्रयोग किया जाएगा, जिससे जो बच्चों आजकल जो आप कह रहे हो कि भाई डीमोटिवेट होते हैं, ठीक है, तो वो फिर वो ऐसे हो जाता है, उनका सिलेक्शन नहीं होता। तो नीट वाले बच्चे आजकल तो सारे ही बच्चे ऐसे डीमोटिवेट से हो रहे हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है भाई, ऐसे गलत काम नहीं करने। तो सबसे बड़ी ये ज्यादा जो समस्या है आपकी कोटा में देखने को मिलती है, इसलिए वहां ये बहुत जरूरी है, बहुत अच्छा ऐप वहां विकास किया गया है। तो यहाँ ए मेरा करेक्ट आंसर, राज्य के किस जिले में बढ़ती हुई आत्महत्या को रोकने के लिए एंटी हैंगिंग सिस्टम डिवाइस जो बनाया गया है, तो वो आपको ध्यान देना है, ठीक है, क्लियर। तो कोटा यहाँ मेरा करेक्ट आंसर है। तो आपको ध्यान देना है कि आपको किसी टाइप का लोड नहीं लेना चाहिए पढ़ाई में, कोई बात नहीं, एक बार में नहीं हुआ फिर हो जाएगा, आप अच्छा प्रयास करें, है ना। कटारिया अग्रवाल कह रही है सर कोटा में बहुत ज्यादा सुसाइड हो रहे हैं, हो रहे हैं, लेकिन वो गलती है ना, सुसाइड करने से क्या होगा, किसी चीज का सॉल्यूशन थोड़ी है, उससे अपन आत्महत्या करके या कोई गलत काम करके उससे दूर हो सकते हैं, लेकिन पीछे आप ये नहीं ध्यान देते कि पूरा परिवार उसकी वजह से परेशान होता है, फिर तो गलत काम है ये ना, ये बुजदिलों का काम है, ये नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, next question, I start innovation school hub की स्थापना किस जिले में की गई है? In which district will be I start innovation school hub, ठीक है, I start innovation school hub की स्थापना पूछी, ठीक है, I start innovation hub, important question भाई, आई स्टार्ट इनोवेशन हब। हाँ, रीना लोरिया बोल रही है सर पेपर लीक होते हैं, ठीक है भाई, आपकी समस्या नहीं है वो, पेपर लीक होंगे तो क्या होगा, जो तैयारी करने वाले बच्चे हैं उनका कुछ नहीं बिगड़ेगा। चलो आगे बताओ, सुनील मीणा जी कह रहे हैं इस बार हो जाएगा भाई। सुनील मीणा जी आप अच्छा मोटिवेट रखें खुद को, इस बार हो जाएगा। तो बताओ मुझे I startup innovation school hub की स्थापना कहाँ की गई है? बीकानेर है, जयपुर है, जोधपुर है या फिर कोटा है? जल्दी मुझे फास्ट आंसर दे भाई। तो यहाँ जो आपका बीकानेर में स्थापित की जाएगी, ठीक है, जो इसका नाम क्या है, आई स्टार्ट, ठीक है, innovation, innovation hub, school hub, ठीक है, स्कूल हब, तो वो कहाँ स्थापना की गई है? I start innovation school hub की स्थापना मेरी बीकानेर में की गई है, क्योंकि शिक्षा जो निर्देशालय है वो भी बीकानेर में है, ठीक है। जो आपका बीकानेर में क्या है, शिक्षा निर्देशालय है ना, ठीक है, वो भी तो बीकानेर में, इसलिए ध्यान देना है आपको ना। चलो आगे चलते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अच्छा क्वेश्चन। हाँ बिल्कुल भाई, बुकलेट का सॉल्यूशन भी करवाएंगे भाई नीरज सुतार, ठीक है। आगे चलो, before the G twenty summit the university New York America set up joint research centre with which institute? कौन सी इंस्टीट्यूट के साथ ठीक है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से पूर्व यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क अमेरिका ने किस संस्था के साथ साझा रिसर्च सेंटर बनाने पर सहमति व्यक्त की है? बिल्कुल रीना अलोरिया, मिल जाएगी भाई क्लास आपको। कई बार क्या है कोई बिजी शेड्यूल होता है तो इसलिए नहीं मिलती, आपको मिल जाएगी। चलो नीरज सुतार, यशकांत शर्मा जी, बिल्कुल जयश्री श्याम स्वागत है। चलो बताना है आपको आंसर 65 में क्या है, जल्दी से मुझे बताओ भाई, 65 नंबर में पूछा गया है, जल्दी से फास्ट आंसर दो। आईआईटी जोधपुर में ही आपका ये स्थापना की गई है, ठीक है। जी ट्वेंटी सम्मेलन में अमेरिका के किस संस्था के साथ, ठीक है, अमेरिका ने किस संस्था के साथ रिसर्च सेंटर बनाने की सहमति व्यक्त की है? कौन सा सेंटर बनाएंगे वो? रिसर्च सेंटर, ध्यान देना है आपको, रिसर्च, रिसर्च, ठीक है, रिसर्च सेंटर बनाएंगे, तो ये ध्यान देना है भाई, ठीक है। आईआईटी जोधपुर तो इंपॉर्टेंट है अपना आईआईटी जोधपुर, ध्यान देना है। क्वेश्चन पूछे जाते हैं सीधे, अच्छे लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं देखो, ठीक है। चलो राजनेट में कनेक्टिविटी हेतु किस तरीके का इस्तेमाल किया जाता है? जो आपका राजनेट है उसमें कनेक्टिव के लिए कौन से नेट का इस्तेमाल किया जाता है? बिल्कुल सुभाष मीणा, जयदेव बाबा की बिल्कुल स्वागत अभी। चलो कौन सा कनेक्टिव के तरीके का इस्तेमाल किया जाता है? एक राजनेट है, ठीक है, राजनेट में which method is used for connectivity in Rajnet, ठीक है, सैटेलाइट सिस्टम है, स्वान है या सभी है। लेन यानी local area network, local area network, local area मतलब एक बैंक में स्थित या कंप्यूटर है उनको मेरे को कनेक्ट करना है। बिल्कुल डेविल आपकी रिक्वेस्ट है, मैं आगे तक हमारी जो टेक्निकल टीम है वहां तक पहुंचा दूंगा, ठीक है, तो आपको वो उपलब्ध हो जाएंगे भी, ठीक है। तो बैंक में जो सारे सारे कंप्यूटर है उनको जोड़ने के लिए बैंक में, ठीक है, या कोई ऑफिस में नेटवर्क है या कोई और ऐसे बिल्डिंग में है कोई, मतलब एक समान एक एरिया है, एक जो बिल्कुल एक नजदीक एरिया है उसमें अगर मुझे कंप्यूटरों को जोड़ना है तो मैं लेन का यूज करता हूं, लोकल एरिया नेटवर्क। एक लोकल एरिया के अलावा एक होता है मेन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, यानी एक कोई शहर को जोड़ना है, ठीक है, उसमें काम में लिया जाता है। अब जो मेन है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क वो आपका एक शहर में स्थित जो अलग अलग लेन नेटवर्क है, जैसे एक सिटी है, ठीक है, एक सिटी में अलग अलग जैसे नेटवर्क हैं, जैसे कोई ऑफिस का लेन है, ये कंप्यूटर है और एक ऑफिस के को जोड़ रहा है ये, ऐसे ही ये अदर कोई ऑफिस है, यहाँ कोई कंप्यूटर है, इनको यहाँ ऐड करने के लिए, ठीक है, ये कोई और कोई बैंक की ब्रांच है, यहाँ कोई कंप्यूटर है, उनको ऐड करने के लिए। तो ये सारे का सारा मेन होता है एक शहर को जोड़ने वाला जो नेटवर्क है वो मेट्रोपॉलिटन। अगर मैं बात करूं वेन की, तो वेन आपका क्या होता है, वाइल्ड एरिया नेटवर्क, ठीक है, वाइल्ड एरिया नेटवर्क। तो ये भी ध्यान देना, जो पूरा अपन वर्ल्ड को जोड़ता है, ठीक है। तो यहाँ डी है वो मेरा करेक्ट आंसर है भाई, सैटेलाइट हो गया, लेन हो गया, स्वान हो गया, सारा का सारा मेरा यहाँ करेक्ट आंसर है बिल्कुल। चलो सुजान नागर, किरण कुमारी, चेतन परिहार, बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई। आगे चलते हैं, चलो what is the rate of interest given under BRSY loan amount registered unemployed, ठीक है, बेरोज बेरोजगारों को पंजीकृत करने के लिए, ठीक है, एक संस्था है बीआरएसवाई, क्या नाम है, बीआरएसवाई, ऋण राशि के तहत जी दिए जाने वाली जो ब्याज की जो परसेंटेज है वो कितना है, चार परसेंट है, पांच परसेंट है, आठ परसेंट है, वो कितना है? करुणा बंसल, चलो जल्दी से मुझे बताओ भाई। एच आर मेहर कह रहे हैं सर भाई ये जो है आपको जो मैं बता रहा हूं वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई। आगे बताओ मुझे कितना परसेंट होगा। तो सुजान नागर कह रहे हैं, सी के चौधरी कह रहे हैं, कटारिया ग्रल कह रहे हैं। तो आपको जो जितना परसेंटेज मिलेगा बेरोजगार जो व्यक्ति है उनको करने पर ऋण राशि के तहत एक संस्था है बी आर एस वाई के तहत आपको चार परसेंट है जो ऋण दिया जाएगा, ब्याज के रूप में दिया जाएगा। तो उसकी ऋण राशि के ब्याज जो लगेगा वो फोर्थ परसेंट, चार परसेंट पे लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, क्वेश्चन अच्छा है, देखो क्वेश्चन पूछा गया ई कॉमर्स से, ठीक है, ई कॉमर्स से what type of e governance does the e Mitra model use. E Mitra model किस तरह के ई गवर्नेंस पर कार्य करता है? ई मित्र का आप सब यूज लेते हो ना, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ई मित्र, ई मित्रा जिसे अपन कहते हैं, अब किसमें किस टाइप का ये मॉडल काम में लेता है? भामाशाह योजना नहीं भाई, ई मित्र को देखते ही भामाशाह योजना याद आ रही, अभी चिरंजीवी योजना चल रही है, ठीक है, भामाशाह योजना का नाम चेंज कर दिया, अभी चिरंजीवी योजना है, ठीक है। तो G to C, C to C, ठीक है, बी टू सी, ठीक है, कौन सा मॉडल है भाई? देखो ई मित्र जो आपकी सेवाएं हैं, तो यहाँ गवर्नमेंट से सीधा आप कंज्यूमर को कर सकते हैं संपर्क, सीधा अपना प्रोडक्ट है, सीधी अपनी सेवाएं हैं, गवर्नमेंट टू कंज्यूमर कर सकते हैं, या फिर बिजनेस टू सीधा क्या कर सकते हैं, कंज्यूमर कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ डी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है, डी यहाँ करेक्ट आंसर है भाई, government to government to consumer कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरा क्या हो गया, जी टू सी के अंतर्गत आ गया, और एक आपका आ गया बी टू सी यानी बिजनेस टू कंज्यूमर, तो ये भी हो सकता है। तो दोनों ध्यान में रखना आपको। आगे चलते हैं अपन, ई मित्र की सेवाएं हैं, ठीक है, जैसे बिजनेस टू बिजनेस हो गया, बिजनेस टू कस्टमर हो गया या कंज्यूमर हो गया, तो ये ई मित्र की सारी सेवाएं हैं, आपको ध्यान रखना है भाई। क्वेश्चन पूछे जाते हैं कौन सी ई मित्र की सेवाएं हैं। ई गवर्नेंस बी टू सी का प्रकार है भाई, ठीक है, ई गवर्नेंस का ही क्वेश्चन है, which of the following an example of B to C governance type, ठीक है, गवर्नेंस कह दो चाहे गवर्नमेंट कह दो, इनमें से कौन सा e governance B to C का प्रकार है, ठीक है, गवर्नेंस भी कह सकते हो इसको, गवर्नमेंट कह सकते हो या गवर्नेंस भी कह सकते हो या गवर्नमेंट भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। चलो हाँ, बताना है आपको कि भाई यहाँ पूछा गया है कि भाई कौन सा ई गवर्नेंस यानी B to C business to customer का प्रकार का उदाहरण है, ठीक है। एक क्या कर रहा है, बिजनेस टू कंज्यूमर, ठीक है, या अपन कस्टमर कह दो, इसका एग्जाम्पल है। तो इसमें कौन सा एग्जाम्पल हो गया, मोबाइल बिल पेमेंट और इसमें, ठीक है, तो यहाँ मेरा सी है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है, ध्यान देना है, मोबाइल बिल पेमेंट नहीं है, यहाँ सी है वो करेक्ट आंसर होगा। चेतन, रीना अलोरिया, अच्छा क्वेश्चन है भाई, ठीक है, याद रह जाएगा आपको, अच्छा क्वेश्चन है ना, कई बार पूछा गया है। 69 में सी, मनरेगा सर्विस नहीं है, एलआईसी प्रीमियम पेमेंट नहीं है, मोबाइल वाला भी ये नहीं है, तो ये किसके अंतर्गत आ रहा है आपको पूछा जा सकता है। चलो जल्दी से मुझे बताना है, राजधारा किस तरह की सेवा है, what kind of service Rajdhara, Rajdhara है वो किस टाइप की सर्विस है भाई, जल्दी से मुझे बताओ, राजधारा है वो किस टाइप की जो सर्विस है, आपको जल्दी से बताना है।
नीरज सुथार कह रहे हैं जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, ठीक है, तो बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं आप। जो राजधारा है वो मेरी सी है, यहाँ करेक्ट आंसर है, ठीक है। राजधारा जो सर्विस है, राजधारा, ठीक है, जो जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सर्विस के अंतर्गत आती है, ठीक है, तो यहाँ सी है वो मेरा करेक्ट आंसर है। आगे चलें, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, फंडामेंटल से क्वेश्चन है। When you put your computer into into hibernation, all information within it is saved on. जब आप अपने कंप्यूटर को हाइबरनेशन में डालते हैं तो कंप्यूटर में मौजूद इंफॉर्मेशन किस मेमोरी में सेव होते हैं, ठीक है। एक कंप्यूटर में एक मोड होता है, ठीक है, जिसका नाम है हाइबरनेशन। क्या नाम है? हाइबरनेशन मोड होता है, ठीक है। हाइबरनेशन मोड होता है जिसमें आप क्या करते हो भाई, आपका जो कंप्यूटर है बंद नहीं हो रहा, आपने शट डाउन नहीं किया, केवल हाइबरनेशन मोड में किया है। उसका आंसर है, जब आप हाइबरनेशन मोड में कर देते हो तो आपकी जो इंफॉर्मेशन है, जो आपका कंप्यूटर है, इसकी जो इंफॉर्मेशन है, ठीक है, इसकी जो इंफॉर्मेशन है कहां कौन सी मेमोरी में रहती है, ठीक है। तो अपन बात करेंगे one by one. Digital versatile disk, ठीक है, यहां नहीं रहती। डीवीडी को कहते हैं। डीवीडी में कैसे रहेगी भाई? डीवीडी जो है वो सेकेंडरी मेमोरी है। कौन सी है? सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है भाई। इंफॉर्मेशन रह तो सकती है लेकिन वो बाद में, जब हाइबरनेट मोड है, हाइबरनेशन मोड है, उसमें अगर है कंप्यूटर तो डीवीडी का तो सवाल नहीं, क्योंकि वो एक्स्ट्रा है, एक्सटर्नल आपकी एक्सटर्नल जो मेमोरी के अंतर्गत आती है डीवीडी, ठीक है। आपकी पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक की बनी हुई होती है, ठीक है, डीवीडी में, ठीक है। डीवीडी के अलग अलग टाइप होते हैं, कॉम्पैक्ट डिस्क भी नहीं है यानी सीडी भी नहीं है, ठीक है। ये भी किसकी बनी होती है? सेकेंडरी मेमोरी में आती है, पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक में होती है। रैम भी नहीं है। रैम में क्या है, जो जब तक आपका कंप्यूटर है, रैम कंप्यूटर की जो आर ए एम अपन यहाँ बात कर रहे हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो रैम कंप्यूटर की प्रोसेसिंग की मेमोरी है, प्रोसेसिंग की मेमोरी है, ठीक है। जितनी भी प्रोसेसिंग होगी वो रैम में ही होगी। कंप्यूटर में जितनी भी प्रोसेसिंग होगी वो कहाँ होगी? रैम में ही होगी। तभी तो अपन हर बार अपन कहते हैं ना मोबाइल फोन में, जैसे मैं आठ जीबी रैम, जैसे आप लाते हो कि भाई चार जीबी है, चार चौसठ का ले आए, ठीक है, छह जीबी छह एक सौ अट्ठाईस का ले आए, ठीक है, आठ दो सौ छप्पन जीबी का ले आए। तो ये जो यहाँ दिखाई दे रही है आपको, ये तो आपकी है रैम और ये आपकी है रोम मोबाइल फोन में। तो आप हर बार ये रैम ही बढ़ाते हो, रोम बढ़ाते हो, क्योंकि जितनी भी आपके मोबाइल है, आपका कंप्यूटर है, उसकी जो प्रोसेसिंग होगी वो कहाँ होगी? रैम में, ठीक है। तो ये प्रोसेसिंग की मेमोरी है, जबकि स्टोरेज कहाँ होगा? वो मेन, वो रोम में होगा। ऐसे ही कंप्यूटर में आपका जो डेटा है, इंफॉर्मेशन सेव करते ही आप कहाँ करोगे, तो सेकेंडरी मेमोरी है तो वो हार्ड डिस्क में सेव करेगा। तो यहाँ मेरा ए है वो करेक्ट आंसर है। क्लियर? हाँ, रैम जो है वो वोलेटाइल मेमोरी है, हार्ड डिस्क है। अब अपन थोड़ा सा बात करते हैं हार्ड डिस्क की, ठीक है। हार्ड डिस्क की अपन बात करते हैं, हार्ड डिस्क, ठीक है। हार्ड डिस्क है वो आपकी किसकी बनी हुई होती है, ठीक है। तो वैसे आपकी ये एल्यूमिनियम की बनी हुई होती है, लेकिन उस पर मैग्नेटिक ऑक्साइड का लेप होता है। तो हार्ड डिस्क में जो डेटा है वो मेरा ट्रैक एंड सेक्टर में डिवाइड होता है, ठीक है। जो हार्ड डिस्क में, जैसे ये आपको हार्ड डिस्क अगर मैं बताऊं आपको, तो ये जैसे ये हो गया, तो ये मेरा क्या कहलाएगा, ठीक है, ये वाला चीज है जो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ मैं अगर आपको बताना चाहूं कि भाई ये वाली चीज है, ये वाला चीज है जो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये जो यहां से, ये यहां से मैं जा रहा हूं, ठीक है, ये तो मेरा बन गया एक और अपन अंदर आ जाते हैं, ठीक है, ऐसे बन गया, ऐसे बन गया और ऐसे, ये तो मेरा एक बन गया सेक्टर, क्या बन गया मेरा कहलाता है ट्रैक। ये ट्रैक है, जैसे आप दौड़ने जाते हो ना ट्रैक, तो इसे अपन कहते हैं ट्रैक। तो एक सेक्टर में 512 बाइट डेटा आता है। कितना डेटा आता है? 512 बाइट डेटा आता है। तो हार्ड डिस्क है वो ट्रैक एंड सेक्टर में डिवाइड होती है, ठीक है। ट्रैक एंड सेक्टर में अगर मैं हार्ड डिस्क को डिवाइड कर दूंगा तो वो कहलाएगी मेरी फॉर्मेटिंग। क्या कहलाएगी? फॉर्मेटिंग कहलाता है। अगर मैं डिस्क को ट्रैक, डिस्क को किसमें डिवाइड कर दूं, ट्रैक्स एंड सेक्टर में डिवाइड अगर कर दूं सेक्टर में डिवाइड अगर कर दें तो वो मेरा क्या कहलाएगी, फॉर्मेटिंग, ठीक है। तो ये ध्यान देना कितना कितना होता है। दो सेक्टर मिलकर जो क्लस्टर बनाते हैं, ठीक है। सेक्टर अगर दो सेक्टर मिल जाएंगे, जैसे ये वाला सेक्टर मिल गया यहां से, ये वाला यहां से, ये भी मिल गया ये, तो यहां से यहां तक ये क्लस्टर बना देगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना भाई, छोटी सी इंफॉर्मेशन दी है मैंने। क्या आपके कंप्यूटर में एक से अधिक लेन कार्ड हो सकते हैं? आसान क्वेश्चन। क्या आपके कंप्यूटर में एक से ज्यादा, can you have more than one LAN card your computer? क्या आपके कंप्यूटर में एक से अधिक लेन कार्ड हो सकते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क कार्ड, ठीक है, हो सकते हैं, यस या नो या कभी नहीं, बताओ भाई। हाँ, दो सेक्टर मिलकर क्लस्टर बनते हैं भाई। चलो आगे चले जल्दी से। अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, अच्छे लेवल के क्वेश्चन है भाई। यहाँ पूछा गया है कि आपके कंप्यूटर में हो सकते हैं क्या? हाँ, तो यहाँ आपके कंप्यूटर में भाई हो सकते हैं लेन कार्ड, क्यों नहीं हो सकते? दो लेन कार्ड हो सकते हैं। तो टू लेन जो कार्ड है वो आपके कंप्यूटर में हो सकते हैं। अगर आपको कंप्यूटर में एक ऑफिस में ही कंप्यूटर को एक्सेस करना है, ठीक है, एक ऑफिस के कंप्यूटर को जोड़ना है, एक बैंक के कंप्यूटर को जोड़ना है, ठीक है, या एक कॉलेज, कॉलेज के कंप्यूटर को जोड़ना है, एक स्कूल के, इन सभी के जो कंप्यूटर में जो कनेक्शन स्थापित किया जाएगा तो वो अपना होगा लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, जिसकी रेंज होती है वो सीमित होती है, एक क्षेत्र में जोड़े जाने वाला नेटवर्क है वो मेरा लोकल एरिया नेटवर्क है, ठीक है। तो वो एक कंप्यूटर में दो लेन कार्ड हो सकते हैं। मेलिंग टैब समूह बनाने के लिए विकल्पों की संख्या कितनी होती है? There are how many option create group in a mailing tab, ठीक है। मेलिंग टैब में अगर आपको ग्रुप बनाना है तो एक तो बनाएंगे एन वी एनवेलप, जिसे अपन कहते हैं एनवेलप, जिसे अपन कहते हैं लिफाफा, लिफाफा बनाएंगे, ठीक है। लिफाफा जानते हो ना आप, यहां लिखा जाता है टू, यहां अपन लिखते हैं टू, ऐसे एड्रेस लिखते हैं ना टू वाला, जिसको भेजना है, ठीक है। तो ये डिलीवरी का एड्रेस है, यहां फ्रॉम, ठीक है, यहां ये वाला रिटर्न, रिटर्न एड्रेस आता है यहाँ। तो ये दो स्टेप है, एक तो एनवलप बना सकते हैं, एक लेबल बना सकते हैं, ठीक है। एक क्या बना सकते हैं, लेबल। तो यहाँ कितने स्टेप हो गए, दो। तो यहाँ मेरा दो है वो करेक्ट आंसर है, तीन नहीं होगा भाई, दो होगा। आगे चलते हैं। इंटरनेट गति की गुणवत्ता पूरी तरह से निर्भर करती है। The quality, the quality of internet speed depend, ठीक है, इंटरनेट की गुणवत्ता पूरी तरीके से डिपेंड करती है। भैया इंटरनेट की क्वालिटी डिपेंड करती है किसके ऊपर करती है? हाँ, एनवलप और लेबल, बिल्कुल। रीना अलोरिया सही है भैया आपका, सतीश, किरण कुमारी, चेतन परिहार। चलो, इंटरनेट की जो स्पीड है, इंटरनेट की बात करते हैं, ठीक है, इंटरनेशनल नेटवर्क जिसे कहते हैं, इंटरनेट, इंटरनेट की स्पीड है तो वो स्पीड मेजर करेगा अगर आपकी कनेक्टिविटी है, ठीक है, अगर आपने डिस्टेंस अगर बढ़ा ली, ठीक है, तो वो डिस्टेंस पर निर्भर करेगा भाई। इंटरनेट की जो स्पीड है वो डिस्टेंस पर निर्भर करेगा, दूरी पे कहां करेगा? 74 में क्वेश्चन में आंसर पूछा गया है, तो भाई वो दूरी पे ही बात करेंगे अपन, ठीक है, डिस्टेंस पे, सर्विस प्रोवाइडर की बात नहीं करेंगे, सर्विस प्रोवाइडर से कोई मतलब नहीं है। अगर दूरी है, आपको दो कनेक्शन के बीच दूरी है, तो फिर इंटरनेट की स्पीड डाउन हो जाती है ना। आप अगर सेल नेटवर्क में पास में हो तब ज्यादा आपकी रेंज में हो तब ज्यादा स्पीड आती है। अगर नेटवर्क ही नहीं है आपके फोन में, नेटवर्क मतलब दूरी है, टावर ही नहीं है, नेटवर्क से कनेक्शन दूर है, तो फिर स्पीड धीरे होगी ना, तो वो उसकी क्वालिटी पे डिफरेंस पड़ेगा। चलो, सर्विस प्रोवाइडर होते हैं आईएसपी, हर देश में इंटरनेट की सर्विस के लिए आईएसपी नियुक्त कर जाते हैं। भारत में जो सर्विस प्रोवाइडर के रूप में पहले था बीएसएनएल, ठीक है, पूरा नाम है इसका बीएसएनएल नहीं वीएसएनएल, ठीक है, वीएसएनएल पूरा नाम इसका विदेश संचार निगम लिमिटेड, विदेश संचार निगम लिमिटेड, ठीक है, जो आईएसपी के रूप में जो सर्विस उपलब्ध करवाता है, जो आईएसपी है। अब ये जो वीएसएनएल है ये तो या तो आपको कोई सरकारी कंपनियों को या आपको प्राइवेट कंपनियों को, जैसे बीएसएनएल को, ये आपका एयरटेल को उपलब्ध करवा रहा है, ये आपका आइडिया जैसे अब हो गया कौन सा वीआई को उपलब्ध करवा रहा है, तो ये प्राइवेट गवर्नमेंट कंपनियों को उपलब्ध करवाता है।
फिर हमें इंटरनेट इनसे अपन आगे एक्सेस हो जाता है, ठीक है। विदेश संचार निगम लिमिटेड, तो ये आईएसपी होता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो हर देश में हमें इंटरनेट की सर्विस उपलब्ध करवाते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं भारत में इंटरनेट कब स्टार्ट हुआ, तो 15 अगस्त 1995 में इंडिया में सबसे पहले, ठीक है, नेटवर्क स्टार्ट हुआ, इंटरनेट स्टार्ट हुआ, इंटरनेट स्टार्ट। तो ये भी ध्यान देना है, 15 अगस्त 1995 में सबसे पहले भारत में जो इंटरनेट है वो स्टार्ट हुआ। अच्छा क्वेश्चन था, आगे चलो। चलो, the process of transforming URL to assign importance to web page and reduce indexing to duplicate page is done by. Web पेजों का महत्व देने और प्रतिरूप पेजों के अनुक्रम को कम करने के लिए यूआरएल को बदलने की प्रक्रिया किसके द्वारा की जाती है भाई? यूआरएल को बदलना है, यूआरएल को चेंज करना है, ठीक है, उसके लिए जल्दी से मुझे आंसर दो भाई। अच्छा क्वेश्चन, कटारिया गर्ल सही आंसर दिया था भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दो। जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया, ये गलत बात है ना, पॉजिटिव रेस्पॉन्स आपको देना चाहिए कि भाई आप अपना मैसेज है टीचर तक कैसे पहुंचाओगे, लाइक करके ही तो पहुंचाओगे। तो सेशन को लाइक किया करो भाई, ये आपकी जिम्मेदारी है। एक अच्छे इंसान बनो, अच्छे नागरिक बनो, अच्छे स्टूडेंट बनो। कोई जमाना था जब जब जो स्टूडेंट होता था, जो विद्यार्थी होता था, अपना अंगूठा काट देता था, ठीक है, द्रोणाचार्य को अर्पित किया था ना। अब यहाँ आप, यहाँ को आपको लाइक करने के लिए कह रहे हैं, फिर भी नहीं करते, गलत बात है ना ये। चलो, तो वो अपना क्या होगा, सर्च इंजन होगा। क्या होगा मेरा, सर्च इंजन होगा, जो आपको वेब पेजों को महत्व देने और प्रतिरूप पेजों को कम करने के लिए यूआरएल को चेंज करता है। यूआरएल मेरा क्या होता है, uniform resource resource locator, uniform resource locator जो यूआरएल कहलाता है। वेबसाइट का जो एड्रेस है उसे अपन क्या कहते हैं, यूआरएल कहलाते हैं। किसी वेबसाइट का एड्रेस है जिसे अपन क्या कहलाते हैं, यूआरएल कहलाते हैं। वेबसाइट का पता हो गया वो यूआरएल। एक और होता है भाई, एक होता है यूआरआई, यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर, ये भी ध्यान रखना। एक यूआरआई होता है, यूआरआई में यूआर यूआरएल का, ठीक है, कुछ भाग या पूरा भाग समाहित होता है, ये भी ध्यान देना है, ठीक है। तो ब्राउजर आपके क्या हो गए, ब्राउजर आपके आते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में। किसमें आते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आते हैं। जो मैं ब्राउजिंग करूंगा, जैसे गूगल ब्राउजर है, ठीक है, क्रोम गूगल हो गया, गूगल का क्रोम हो गया, ठीक है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और निम्न ब्राउजर, निम्न ब्राउजर जो आप यहाँ से सर्फिंग वगैरह करते हो, सर्च वगैरह करते हो, तो यहाँ एक तो हो गया गूगल का, गूगल क्रोम आ गया, ठीक है, यहाँ एक आ गया सफारी एप्पल का, ठीक है, एक आपका आ गया ओपेरा, ओपेरा काम में लेते हैं ना मोबाइल फोन में, यूसी ब्राउजर, ठीक है, यहाँ पे अपन लेंगे मोजिला फायरफॉक्स, तो ये सारे के सारे वेब ब्राउजर है, ठीक है, मोजिला फायरफॉक्स है, ये सारे के सारे अपने वेब ब्राउजर में आते हैं, ठीक है। अब यहाँ सर्च इंजन क्या करते हैं, सर्च इंजन विश्व में दो ही सर्च इंजन है जो ज्यादा फेमस है। एक तो आपका सबसे बड़ा जो सर्च इंजन है गूगल जो है मेरा सर्च इंजन है, और एक है आपका याहू जो है वो मेरा सर्च इंजन है, ठीक है। एक सर्च इंजन की और बात करें, गूगल हो गया, याहू हो गया, एक अपन बात करें डक डक गो, तो ये डक डक गो है, ये भी क्या है, सर्च इंजन है, इंपोर्टेंट है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ ध्यान देना है कि भाई कौन कौन से सर्च इंजन है। सर्च इंजन क्या करते हैं, जो यहाँ देखो जैसे आपने कोई सर्च किया है तो इंडेक्सिंग का कार्य करेंगे, जितना भी डेटा है अब उसको हिसाब से वो अरेंज करेंगे, इंडेक्सिंग करेंगे, यूजर ने क्या सर्च किया है, यूजर ने क्या रिक्वेस्ट डाली है, उसके हिसाब से इंडेक्स इंडेक्सिंग तैयार करेंगे और फिर वो उपलब्ध करवाएंगे, ठीक है। आगे होते हैं, चलो कस्टम मेलिंग बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा गया कस्टम मेलिंग बनाने के लिए कौन सी प्रोसेस है वो काम में ली जाती है। बिल्कुल कटारिया गर्ल, जो ये क्लास है ये बुकलेट सॉल्यूशन है, इनका अलग से अपन प्लेलिस्ट बना देंगे जिससे आपको हाँ आसानी हो, ठीक है। बिंग है, याहू है, गूगल है, ठीक है, हाँ डक डक गो है, ध्यान देना। चलो चलो आगे बताओ भाई, सब आईए की तैयारी कर रहे हैं, देखो आईए का ही तो मॉक टेस्ट पेपर का सॉल्यूशन कर रहे हैं, इसलिए सब आईए की तैयारी कर रहे हैं। अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे भाई, जल्दी से आंसर दे मुझे। अगर मेलिंग बनाने के लिए देखो एक वर्ड में टेब होता है मेलिंग, ठीक है, मेलिंग टेब होता है जहां से अपन क्या करते हैं, मेल मर्ज करते हैं। क्या करते हैं, मेल मर्ज करते हैं, यानी एक मेल को, ठीक है, यानी वन मेल को अदर यूजर को, अदर पर्सन को, यूजर कह दो या पर्सन कह दो, को सेंड कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए अपन काम में लेते हैं मेल मर्ज, ठीक है। एक ही मेल अलग अलग पर्सन यूजर को अपन भेज सकते हैं तो वो मेल मर्ज है, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान रखनी है भाई, क्वेश्चन ऐसे सीधा सीधा पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको यहां से ध्यान होना चाहिए। आगे चले, अच्छा क्वेश्चन था आपकी स्क्रीन पे, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं जो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है। Which option represent two type of bar code? Bar code की बात करते हैं कि भाई बार कोड में कौन सा विकल्प दो प्रकार के बार कोड को दर्शाता है। देखो यहाँ एक बार कोड होता है, ये जैसे बार कोड है किसी आपको बड़े बड़े सुपर मार्केट में प्रोडक्ट प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन के लिए एक नम, नंबर शो होते हैं, जैसे लाइंस में चार पांच तीन दो एक कोई भी नंबर है, तो ये मेरा कोड जो कहलाएगा वो कहलाएगा बार कोड। <coughs> अब बार कोड को रीड करने के लिए बीसीआर काम में लिया जाएगा, bar code reader. Bar code reader काम में लेंगे। अब बार कोड रीडर को अपन काम में तो लेंगे। अब यहां मुझे बताओ, एक क्वेश्चन पूछा गया था आपको, उसके बारे में अधीनस्थ बोर्ड ने पूछा था, वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था, वीडियो एग्जाम 2021 में क्वेश्चन पूछा गया कि भाई जो बार कोड जो बनता है वो कैसे बनता है, नॉर्मल स्याही से या मैग्नेटिक इंक से, ठीक है। तो बार कोड में जो इंक यूज में ली जाती है, जो इंक काम में ली जाती है, जो स्याही काम में ली जाती है, तो वो नॉर्मल स्याही होती है, ठीक है, नॉर्मल इंक होती है। तो ये ध्यान देना कि भाई नॉर्मल इंक, जबकि आपका एमआईसीआर कोड है जो चेक की जल्दी प्रोसेसिंग के लिए काम में आता है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, तो यहां पूछा जाता है, तो यहां मैग्नेटिक इंक, मैग्नेटिक इंक काम में ली जाती है, ठीक है, चुंबकीय स्याही, मैग्नेटिक मैग्नेटिक इंक चुंबकीय स्याही एमआईसीआर में काम में ली जाती है, ठीक है। तो यहां नॉर्मल स्याही और इसमें एक पूरे वर्ल्ड में यूज किया जाने वाला, ठीक है, बार कोड है जो पूरे वर्ल्ड में यूज आता है, उसका नाम है यूपीसी, ठीक है, पूरा नाम universal product product code, universal product code जो अमेरिका के सुपरमार्केट में कहां यूज आता है, सुपरमार्केट अमेरिका। अमेरिका के सुपरमार्केट में काम में लिया जाने वाला, ज्यादातर काम में लिया जाता है तो वो होता है। अब यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड में 12 नंबर होते हैं। कितने होते हैं? 12 नंबर। पहले वाले वर्जन में 10 नंबर होते थे, आजकल 12 नंबर होते हैं। हाँ, एमआईसीआर आपको पता है बैंक में चेक की जल्दी प्रोसेसिंग के लिए काम में आता है। क्वेश्चन computer Anudeshak में पूछा गया था कि भाई एमआईसीआर का यूज क्या है। अब यहाँ पूछा था हमसे कि कौन सा बार कोड दर्शाता है, तो लीनियर एंड 2D है वो आपका बार कोड है वो शो करता है, इसलिए मेरा जो ए है वो करेक्ट आंसर। तो क्वेश्चन का आंसर मेरा क्या हो गया? ए हो गया। क्लियर? इतना समझ में आया? आगे बढ़े, जल्दी से सभी लाइक करो भाई सेशन को, अच्छी क्लास अपनी चल रही है। देखो यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड का क्वेश्चन आ गया, तो यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड है, कोड की संख्या कितनी होती है? यूपीसी, यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड, जो कहां यूज किया जाता है? अमेरिका में यूज किया जाता है ज्यादातर सुपर मार्केट में, ठीक है, मार्केट में यूज किया जाता है, जिसका नाम है, उसमें नंबर पूछे होते हैं, नंबर और नंबर भी पूछे गए हैं कि भाई डिजिट में कितने होते हैं, ये पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला बार कोड। बार कोड का जो कंसेप्ट है, देखो यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड है, एक आपका था बार कोड। बार कोड का वो कंसेप्ट है वो सबसे पहले जापान ने इजाद किया था, ठीक है। यहाँ ऑटोमोबाइल में उद्योग के लिए ये काम में लिया गया था। अब आज अपन जो काम में लेते हैं ना, आज अपन जो लेते हैं वो अपन काम में लेते हैं क्यूआर कोड। ऐसा कोड होता है जिसपे क्विक रेस्पॉन्स कोड जिसे कहते हैं, जिसमें तीन पोजीशन डिटेक्शन होते हैं। वर्तमान में जो अपन काम में लेते हैं उसे अपन कहते हैं क्यूआर कोड। ऐसे होते हैं ना उसमें कोड, हाँ, तो क्यूआर कोड जो आपको वर्तमान में दिखाई देता है वो आपका क्यूआर कोड है, क्विक रेस्पॉन्स कोड। कौन सा कोड? Quick response code. तो ये क्यूआर कोड है मेरा, ठीक है। तो अपन इसकी बात करेंगे भाई क्यूआर कोड की, ठीक है। ये मेरा एक पोजीशन डिटेक्शन, ये मेरा दूसरा पोजीशन डिटेक्शन, महिला पर्यवेक्षक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो तीन, अब अपन यहां लिख देते हैं कि भाई क्यूआर कोड, क्यूआर कोड में तीन पोजीशन, पोजीशन डिटेक्शन, डिटेक्शन होते हैं। ठीक है, कितने होते हैं? तीन पोजीशन डिटेक्शन होते हैं, एक दो तीन। चार बिट में डेटा स्टोर करता है। ठीक है, चार बिट में डेटा स्टोर करता है। एक पूछा जाता है मॉड्यूल की रेट, ठीक है, बहुत कम एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन आपको ध्यान रखना है। तो वन एक अनुपात एक एक अनुपात one one three one one, one one three one one, एक अनुपात एक अनुपात three one one, one one three one one, ये इसकी मॉड्यूल की रेट है। तो यहाँ ध्यान देना है। अब कितने डिजिट होते हैं, तो इसमें बारह डिजिट होते हैं। ठीक है, तो मैंने बार कोड, क्यूआर कोड, अब क्यूआर कोड को सबसे पहले यूज किया गया था, तो वो भी आप ध्यान देना कि भाई क्यूआर कोड को यूज किया गया था जापान में, और जापान में ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज के लिए, ठीक है, ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए सबसे पहले यूज किया गया था जो आपका। तो बार कोड, क्यूआर कोड, यूपीसी तीनों सिमिलर है, आपको ध्यान रखना है सबसे पहले कहाँ हुआ। जो बच्चे नए हैं सभी लाइक करें भाई क्लास को। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। एक के बी मेमोरी में बिट्स की संख्या, देखो फंडामेंटल में मेमोरी से क्वेश्चन है आपका, नंबर ऑफ बिट, ठीक है, number of bits in एक के बी ऑफ मेमोरी is, एक के बी मेमोरी में बिट्स की संख्या कितनी है? देखो मेमोरी की सबसे छोटी इकाई, मेमोरी की सबसे छोटी इकाई होती है बिट, जिसका पूरा नाम क्या है? बाइनरी डिजिट। क्या नाम है? Binary digit. मेमोरी की सबसे छोटी इकाई, तो उसका पूरा नाम बाइनरी डिजिट है, जिसी को अपन कहते हैं जीरो वन कह दो, बाइनरी डिजिट आ गई। ठीक है, तो बाइनरी डिजिट कहते हैं। अब मैं एक से मैंने बनाया है, एक और एक दो बिट बन गए, दो बिट से फिर मैंने बनाया चार बिट, चार से फिर मैंने बनाया आठ बिट। भाई एक और एक दो, दो और दो चार, चार और चार, भाई एक से भले दो कहते हैं ना अपन, एक से एक दो होते हैं, दो और दो चार, चार चार आठ बिट। तो एक बिट हो गया, दो बिट हो गया, चार बिट के समूह को मैं कंप्यूटर में कहता हूं निब्बल। क्या कहता हूं? निब्बल। वो भी कितना? एक निब्बल। जब मैं चार बिट के समूह को एक निब्बल कहता हूं, तो दो बिट के समूह को मैं हाफ निब्बल नहीं कह सकता।
कह सकता हूं ना, हाफ निब्बल। तो दो बिट का समूह मेरा हाफ निब्बल है, तो यहां चार बिट का समूह है, जब मेरा एक निब्बल है तो यहां आठ बिट का समूह दो निब्बल हो गया। आठ बिट के समूह को वैसे कहते हैं अपन एक बाइट। क्या कहते हैं? एक बाइट। मेमोरी में बिट की संख्या कितनी होती है? आठ होती है, आपको सबको पता है। जब मैं आठ बिट को एक एग्जाम में पूछा गया था कि भाई आठ बिट को अपन कह रहे हैं कि भाई एक बाइट में आठ बिट होते हैं, तो चार बाइट किसे बताएगा? तो चार बाइट मेरे को बता देगा हाफ बाइट भी तो अपन बता सकते हैं कि भाई हाफ बाइट है ये, ठीक है। जब चार बिट हाफ बाइट है तो दो बिट मेरा हाफ निब्बल भी तो हो सकता है, लिख दिया मैंने, ठीक है। ऐसे करते करते मैंने बना लिया एक हजार चौबीस, एक हजार चौबीस बाइट। एक हजार मतलब एक बाइट बन गया तो एक हजार चौबीस बाइट बना लिया, और एक हजार चौबीस बाइट मेरा क्या कहलाएगा? एक केबी। एक केबी यानी एक किलो बाइट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? एक किलो बाइट कहलाएगा, ठीक है। अब एक किलो बाइट हो गया। ऐसे ऐसे करते करते मैं एक हजार चौबीस केबी मिलकर एक किलो बाइट मिलकर मेरा बन जाएगा एक एमबी, एक मेगा बाइट। क्या हो जाएगा? मेगा बाइट हो जाएगा। ऐसे करते करते मैं एक हजार चौबीस क्या बना दूंगा? एमबी से एमबी हो गया तो मैं बना दूंगा एक जीबी, तो एक जीबी मेरा क्या हो गया? गीगाबाइट। अब देखो क्वेश्चन क्या पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया है कि एक केबी में बिट्स की संख्या पूछी है। एक केबी में बाइट तो कितने होते हैं? सबसे पहले बाइट मैंने आपको निकालना बताया कि भाई एक हजार चौबीस होते हैं बाइट, और किस में होते हैं? एक केबी में। एक केबी में बाइट की संख्या होती है एक हजार चौबीस। अब देखो एक हजार चौबीस हो गए। अब एक बाइट में कितने बिट होते हैं? तो आठ से इंटू करो, क्योंकि आठ बिट से ही मेरा क्या बनेगा? एक बाइट। तो मैंने इंटू किया तो आठ चौके क्या होते हैं? आठ चौक बत्तीस हो गया ना, तो यहां दो आ गया मेरा, आठ चौके बत्तीस, तीन लग गया, आठ एकम आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस, असल की एक, फिर यहाँ एक और आठ एकम आठ, तो इतने बिट होते हैं। कितने बिट होते हैं? आठ हजार एक सौ बानवे बिट होते हैं। आपको ये ध्यान देना है, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाता है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है भाई, ठीक है। तो यहाँ डी करेक्ट आंसर है। ये जो क्वेश्चन है सेम टू सेम क्वेश्चन आया था संगणक एग्जाम में, ठीक है। संगणक एग्जाम में क्वेश्चन आया था जो 21 में एग्जाम हुई थी, अधीनस्थ बोर्ड जो एग्जाम कराता है उसी में क्वेश्चन पूछा गया था। तो आपको ये भी ध्यान देना है कौन कौन से क्वेश्चन पहले पूछे जाते हैं। ये सॉल्यूशन आपके लिए रामबाण साबित होगा, आपके लिए अच्छा अवसर है। आपको चीजें के थ्रू कम से कम आपको, अगर आप रोज सॉल्यूशन देखते हो तो आपको कम से कम डेढ़ सौ क्वेश्चन तो और याद हो रहे हैं, तो दिक्कत कहाँ है? ठीक है, थोड़े दिनों बाद ये हर संडे का सॉल्यूशन चल रहा है, हर संडे को जो पेपर हुए, अभी अपन पेपर तीसरे पे पहुंचे, मॉक टेस्ट पेपर तीसरा, फिर कल चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा, ऐसे अपन संडे तक का अब तक जितने सॉल्यूशन हो गए, मतलब आपके जो पांच छह पेपर हो गए सबको कवर कर लेंगे। ठीक है, हाँ ये तीसरा मॉक पेपर है जो पहले हुआ था, अपन सारा अभी करंट तक आ जाएंगे, फिर दिक्कतें नहीं होगी। संगणक एग्जाम में जब क्वेश्चन आया तो उसमें क्वेश्चन में देखो ऑप्शन आप देखोगे, आप सोचोगे सर ऐसे ही बता देते हैं, संगणक में आया, जूनियर अकाउंटेंट में आया, ऐसे नहीं बताते। मैं जब आपको कह रहा हूं आप जाके चाहे चेक करना, आपको यही मिलेगा। वहां संगणक एग्जाम में जब आ, आया तो वहां पूछा गया था क्वेश्चन, आठ हजार बिट दिया गया था। कितना दिया गया था कि भाई क्वेश्चन यही था, एक केबी मेमोरी में बिट्स की संख्या, तो आठ हजार एक सौ बानवे नहीं दिया था वहां, वहां केवल आठ हजार दिया था। तो आपको चाहे आठ हजार दे तो इसके करीब ही तो है, तो ये भी करेक्ट है। ठीक है, तो अच्छी चीजें बता दी मैंने, जल्दी से लाइक करो सेशन को, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एक सॉफ्टवेयर का क्वेश्चन है, आपको बताना है भाई। ठीक है, the following is not to be confused with free software is a type of proprietary software that is offered for use free of, ठीक है, चार्ज। निम्नलिखित में से मुफ्त सॉफ्टवेयर जैसा नहीं समझा जा सकता, एक प्रकार का स्वामित्व सॉफ्टवेयर है जो मौद्रिक शुल्क में उपयोग के लिए उपलब्ध है। ऐसा सॉफ्टवेयर के बारे में आपको पूछा गया है। जल्दी से मुझे आंसर दें भाई। अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अच्छा क्वेश्चन है, भाषा में क्वेश्चन है, आपको गलती नहीं करना है भाई। तो वो फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर होगा। क्या होगा? फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर होगा, जो एक प्रकार का स्वामित्व सॉफ्टवेयर है, जैसा समझा जा सकता है वैसा मुफ्त के लिए उपयोग है। ठीक है, तो फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर होगा। ठीक है, फर्मवेयर वो रोम वाला सॉफ्टवेयर है भाई, सी नहीं होगा। तो यहाँ आपका जो ए है इसमें करेक्ट आंसर है। अगर अपन 80 में देखें तो यहाँ ए ही करेक्ट आंसर है। चलो क्वेश्चन की भाषा देखो, मुफ्त सॉफ्टवेयर जैसा नहीं समझा जा सकता। आगे चलते हैं, एमएस वर्ड के क्वेश्चन अपन बाद में डिस्कस करेंगे भाई, ठीक है। हाँ, एमएस एक्सेल के सॉरी एक्सेल के वर्ड के इनके क्वेश्चन बाद में डिस्कस करेंगे, अलग से जो आपका मिला है उसमें अपन डिस्कस करेंगे। अब यहाँ अपन थोड़ा सा, हाँ ये क्वेश्चन आपको ध्यान देना है। देखो 91 क्वेश्चन पूछा गया है, तो एमएस एक्सेल के अपन बाद में डिस्कस करेंगे। जल्दी से बताओ भाई, अच्छा क्वेश्चन, कोई बात नहीं, अच्छा क्वेश्चन है। 91 पूछा, जब आप किसी फाइल को डाउनलोड करने के लिए ओपन विद पर क्लिक करते हैं तो क्या होता है? आसान क्वेश्चन, भाषा में क्वेश्चन है। जब आप किसी फाइल को डाउनलोड करने के लिए ओपन विद पर क्लिक करते हैं तो क्या होता है? आसान क्वेश्चन, जल्दी से मुझे आंसर दो। जब आप किसी फाइल को ओपन करने के लिए करते हो तो फिर क्या होता है? जल्दी से आंसर दो। हाँ हट गए भाई जल्दी से। तो देखो जैसे ही आप एक फाइल पर क्लिक करते हो तो file is download and open using default program. जब आप फाइल को डाउनलोड करते हो तो बिल्कुल करेक्ट बात है कि भाई जैसे ही फाइल को, जैसे आपने फाइल को इंटरनेट से डाउनलोड किया, इंटरनेट से, ठीक है, इंटरनेट से आपने डाउनलोड किया है, ठीक है, और इंटरनेट से आपने कंप्यूटर में डाउनलोड किया है, तो यहां आपकी जो फाइल है, यहां आपकी फाइल है तो वो डाउनलोड हो गई। अब डाउनलोड होते ही जो डिफॉल्ट जो प्रोग्राम है, डाउनलोड होते ही जो डिफॉल्ट प्रोग्राम है, डिफॉल्ट जो प्रोग्राम है उसमें वो ओपन होगी। तो ये ध्यान देना है भाई। तो यहाँ ए मेरा करेक्ट आंसर है। क्या दिक्कतें हुई इसमें? आसान ही तो क्वेश्चन था, क्यों गड़बड़ की आपने? समझ में नहीं आता। जैसे ही क्वेश्चन भाषा में आ जाता है फिर आप उस क्वेश्चन में फंस जाते हैं। गलत बातें है ना ये। क्वेश्चन का देखना चाहिए कि तरीका क्या है, वो पूछ क्या रहा है। आगे चलते हैं भाई, ठीक है, ये थोड़ा सा नेटवर्किंग का क्वेश्चन है भाई, फिर भी अपन बात कर लेते हैं। थोड़ा सा फाइबर ऑप्टिकल केबल पूछा गया, हमारे बीच में आ गया, तो अपन इस क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो बताओ भाई इसका आंसर। ठीक है, निम्न में से किस इंटरनेट सेवा पर आपको लोकेशन से प्रभाव नहीं पड़ता या 15 एमबीपीएस तक डाउनलोड करने के लिए गति प्रदान करता है? ठीक है, तो वो आपको स्पीड उपलब्ध करवाता है 15 एमबीपीएस की। तो सबसे फास्ट जो स्पीड है, ठीक है, सबसे फास्ट स्पीड कौन सी जो आपकी केबल की है, सबसे फास्ट स्पीड पूछी गई है तो कौन सी केबल की है? तो सबसे फास्ट स्पीड कौन सी केबल की है, तो वो OFC होती है। ठीक है, ऑप्टिकल फाइबर केबल या फाइबर ऑप्टिकल सर्विस।
ठीक है, यहाँ क्वेश्चन का जो आंसर है अपना बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई, फाइबर ऑप्टिकल केबल है वो इसकी स्पीड है वो सबसे फास्ट होती है। क्लियर? चलो आगे चलते हैं अपन, ध्यान देना सबसे फास्ट होती है। इसमें क्या होता है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन ऐसे बिखर के प्रकाश टच करके फिर इसकी स्पीड ये बनती है। ठीक है, चलो कोएक्सल केबल होते हैं, टाइप है, ऑप्टिकल फाइबर के केबल है, तो यहाँ ध्यान देना है, जैसे लेन केबल है, टाइप है। चलो दो प्रकार के डीएसएल में समली डीएसएल की तुलना में होती है, तो वो क्या होती है भाई, चीपर होती है, सस्ती होती है। Among the two type of DSL तो वो सस्ती होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं अपन, ठीक है, एक दोहरी परत वाली, अब आ गया अपना क्वेश्चन भाई जिसका अपन वेट कर रहे थे, है ना। ब्लू रे डिस्क है, ठीक है, dual layer Blu ray disc can store up to on data. एक दोहरी परत ब्लू रे डिस्क में संग्रहित की जा सकती है, कितना जीबी डेटा स्टोर किया जा सकता है भाई? राकेश कुमार, चलो जल्दी से बताओ भाई मुझे। देखो एक तो होती है आपकी CD, optical disc. Optical disc का ध्यान देना कौन कौन सी होती है, एक तो होती है सीडी कॉम्पैक्ट डिस्क, एक होती है डीवीडी, ठीक है, डिजिटल वर्सटाइल डिस्क, एक होती है बीआरडी जिसे अपन क्या कहते हैं, blue ray disc, blue ray disc के नाम से जाना जाता है, ब्लू रे डिस्क। अब उसकी कैपेसिटी पूछी गई है, ठीक है, कर सकते हैं तो यहां जो ऑप्शन है वो 50 जीबी है, ठीक है। अगर अपन इसकी बात करें कि भाई ब्लू रे डिस्क में, ठीक है, मैक्सिमम कितना होता है, तो मैक्सिमम अगर अपन डेटा की बात करें, ठीक है, या इसकी कैपेसिटी की बात करें, ठीक है, मैक्सिमम कैपेसिटी, तो मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी होती है, तो इसकी होती है 500 जीबी तक। कितनी होती है, 500 जीबी तक मैक्सिमम। तो यहाँ नॉर्मल पूछा है इसलिए मेरा डी है वो करेक्ट आंसर है। अब ऑप्टिकल डिस्क आपकी किस टाइप की मेमोरी है, तो ऑप्टिकल डिस्क भी मेरी जो सेकेंडरी मेमोरी है, कौन सी मेमोरी है, सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत आपकी आती है। तो ये भी ध्यान देना है कि भाई जो ऑप्टिकल डिस्क है वो सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है। पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक की बनी होती है आपकी जो ऑप्टिकल डिस्क है उनकी, ठीक है। आगे चले तो यहाँ डी मेरा करेक्ट था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे जल्दी से मुझे आंसर देना है भाई, ठीक है। हाँ, कार्ड रीडर एक डेटा इनपुट डिवाइस है जो कार्ड के आकार के डेटा पढ़ता है, रीड करता है, ठीक है। A card reader is a data input device that read data from a card shape, ठीक है। कार्ड रीडर एक डेटा इनपुट डिवाइस है जो कार्ड के आकार के डेटा को रीड करता है, तो वो कौन सा होगा भाई, वर्चुअल मेमोरी होगा, स्लॉट होगा, इंटरनेट मीडियम होगा। देखो वर्चुअल मेमोरी की बात करें तो ये आभासी मेमोरी है, मेमोरी नहीं है, केवल उसका आभास है, तो ये आभासी मेमोरी कहलाती है मेरी, ठीक है। जैसे कंप्यूटर में अगर आपका कोई प्रोग्राम बड़ा है, अब उसको चलाने के लिए मेमोरी ज्यादा चाहिए, जैसे आपके कंप्यूटर की जो रैम है, कंप्यूटर की जो रैम है, वैसे आपकी मान लो चार जीबी रैम है और जो आपका प्रोग्राम है वो पांच जीबी का प्रोग्राम है। अब आपको इस प्रोग्राम को पांच जीबी इस पे यहां चलाना है, इस वाले कंप्यूटर में, इस वाले लैपटॉप में आपको चलाना है। तो कैसे चलाओगे? तो आप क्या करोगे, ये एक जीबी है, ये एक जीबी की आप वर्चुअल मेमोरी बना लोगे, ठीक है, वर्चुअल मेमोरी बना लोगे। ये वास्तव में मेमोरी नहीं बनेगी, केवल एक टेक्निक है जो आपको उपलब्ध करवा देगी, आपका प्रोग्राम है वो चल जाएगा। तो वर्चुअल मेमोरी आभासी मेमोरी है। अब ये एक जीबी मेमोरी बनते ही पांच जीबी और आपका चल जाएगा। अब वर्चुअल मेमोरी का जो साइज है, ये साइज किस पे डिपेंड करेगा? तो ये हार्ड डिस्क है, उसका जो डिस्क स्पेस है, हार्ड डिस्क का जो डिस्क स्पेस है उस पर डिपेंड करेगा। हार्ड डिस्क के डिस्क स्पेस पर, मतलब हार्ड डिस्क में कितनी खाली जगह है। हाँ, थोड़े टाइम के लिए हार्ड डिस्क में जो खाली बची जगह है उसका अपन यूज करते हैं वर्चुअल मेमोरी। तो यहां जो आंसर होगा मेरा स्टोरेज मीडियम होगा। Card reader data input device है जो कार्ड के आकार में पड़ता है, तो उसके लिए अपन काम में लेते हैं। आगे चलो, अब कार्ड रीडर भी आपका किस में आता है? कार्ड रीडर की अगर अपन बात करें कि भाई कार्ड रीडर है, हाँ कार्ड रीडर है जो आपका कार्ड रीडर, कार्ड रीडर, ठीक है, तो वो कौन सा जो कार्ड रीडर में अपन डालते हैं वो storage medium memory, memory card डालते हैं, वो सेकेंडरी कार्ड में ही आता है। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन बात करते हैं। द कम्युनिकेशन बिटवीन कार्ड और कार्ड रीडर के बीच संचार प्रत्यक्ष युग्म के माध्यम से होता है, इसके द्वारा क्या हासिल किया जाता है? बेटर स्पीड है, रिलायबिलिटी है, पोर्टेबिलिटी है, एफिशिएंसी है। जल्दी से मुझे आंसर दो। अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे भाई, क्या भाई कार्ड और कार्ड रीडर के बीच आपको क्या उपलब्ध होता है? सीताराम बुनकर, गोकू वारिज, फ्लैश ड्राइव, बिल्कुल सही है, उन्हें फ्लैश मेमोरी कहते हैं भाई, जो मेमोरी कार्ड है। तो बेटर स्पीड यहाँ बिल्कुल करेक्ट होगा। कार्ड और कार्ड रीडर के बीच संचार प्रत्यक्ष युग्म के माध्यम से होता है, जिसे अपन हासिल किया जा सकता है, तो उसे अपन बेटर स्पीड के लिए काम में लिया जाता है। आगे चलते हैं, ठीक है, ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का क्वेश्चन आ गया। आगे चलते हैं, किसी कंप्यूटर टावर से जुड़े हार्डवेयर को क्या कहा जाता है भाई? कंप्यूटर टावर से जुड़े any hardware attach to computer tower now is, किसी कंप्यूटर टावर से जुड़े हार्डवेयर को क्या कहा जाता है भाई? सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट नहीं, सॉफ्टवेयर नहीं। सॉफ्टवेयर मेरा क्या है? तो सेट ऑफ प्रोग्राम है, सेट ऑफ प्रोग्राम है, ठीक है। और प्रोग्राम क्या है मेरा? तो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्शन है, निर्देशों का समूह है। तो वो पेरिफेरल डिवाइस है। क्या है? पेरिफेरल डिवाइस है, यानी सी है वो मेरा करेक्ट आंसर भाई। सारे के सारे पेरिफेरल डिवाइस के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। पेरिफेरल डिवाइस जो जितने भी कंप्यूटर से यहां, जैसे ये आपका कंप्यूटर है, इससे आपका कीबोर्ड जुड़ रहा है, इससे आपका सीपीयू जुड़ रहा है, इससे आपका कंप्यूटर से आपका ये प्रिंटर जुड़ रहा है, ठीक है, इसी से आपका जुड़ रहा है माउस जुड़ रहा है, ठीक है, ये क्या है, माउस जुड़ रहा है। अब ये सारे के सारे जो उपकरण है कंप्यूटर को घेरे रखते हैं, ये पेरिफेरल डिवाइस है। हाँ, सीताराम जी कह रहे हैं सर Param Sir जो पढ़ाए वह पढ़ लो सर, सबकी लग जाएगी। ऐसी कोई बात नहीं है भाई, मेहनत आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। हम जो पढ़ा रहे हैं एक एरिया है, एक अपन उसी तक ही टीचर आपको पढ़ा सकता है। आपको क्या है, अपने हिस्से में जो आपको मेहनत आती है वो आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। हाँ, अरे भाई बीच बीच में अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन है ना, तो वो सर करवाएंगे, इसलिए अपन ये जो अपने fundamental है वही अपन क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। चलो, तो यहां आपको ध्यान देना है कि Param Sir तो बता देंगे आपको चीजें कि भाई ये ये चीजें होती है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है Param Sir एक तरीके तक आपको थोड़ा सा ही वहां तक बता सकते हैं, रास्ता बता सकते हैं, चलना आपको पड़ेगा, मेहनत आपको करनी पड़ेगी। हम केवल आपको रास्ता दिखा सकते हैं कि भाई जयपुर ऐसे जाते हैं, दिल्ली यहां से ये रास्ता है। हाँ, आपको ये बता सकते हैं कि शॉर्टकट तरीका ये है, आप ऐसे पहुंच सकते हो, आप एरोप्लेन से जा सकते हो, वो शॉर्टकट तरीका है। लेकिन पढ़ना आपको पड़ेगा, मेहनत आपको पढ़ना पड़ेगी। कोचिंग संस्थान आपको केवल मार्गदर्शक दे सकता है कि आप ऐसे तैयारी करो, आप ऐसे करो, ठीक है। आपका सफलता में जो योगदान होता है वो कोचिंग संस्थान का 10-20% ही होता है, खुद की मेहनत से इंसान लगता है। टीचर का योगदान भी इतना है, बस वो रास्ता दिखाता है कि आप गलत रास्ते पर ना जाओ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, सभी लाइक करें सेशन को, अच्छे क्वेश्चन है अपने, है ना। चलो चलो यहाँ पूछा गया है, देखो ड्राइवर से क्वेश्चन है, उनकी कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए, ठीक है, अगर द प्रोसेस, प्रोसेस पूछा गया है, the process of adding new feature to the existing device drivers to enhance their function, ठीक है, एज now as, ठीक है, पूछा है उनकी कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए मौजूद ड्राइवरों में नई सुविधा को जोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? जल्दी से मुझे बताओ भाई। बिल्कुल पायल शर्मा, हमने वो प्लेटफॉर्म है वो छोड़ दिया है, अब से हम पाठशाला में सेवाएं दे रहे हैं, ठीक है पायल जी, तो अब से हम यहाँ पाठशाला में आपको हमारी सेवाएं उपलब्ध होगी भाई। चलो बताओ भाई, ड्राइवर का क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन, तो वहां क्या करोगे, अपडेट करोगे ना, तो अपडेट करने से क्या होगा, ड्राइवर की परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी, तो अपडेटिंग ड्राइवर, ठीक है। हर जो आपका डिवाइस है, तो ड्राइवर देखो एक होते हैं मेरे डिवाइस ड्राइवर, डिवाइस ड्राइवर किसको कंट्रोल करते हैं, तो वो हार्डवेयर को कंट्रोल करते हैं, हार्डवेयर को कंट्रोल करते हैं। जैसे ये आपका कंप्यूटर है, अब यहां इसमें ये प्रिंटर लग रहा है, क्या लग रहा है, प्रिंटर लग रहा है। अब ये जो प्रिंटर है कंप्यूटर से मैं कनेक्ट करूंगा तो इसको कनेक्ट कर तो लूंगा मैं वायर से, अब इसको जो कंट्रोल करने का कार्य करेगा वो हार्डवेयर को डिवाइस ड्राइवर करेगा। कोई भी, चाहे हार्डवेयर हो, चाहे आपका कोई आपने प्रिंटर लगाया, बार कोड लगाया, कोई भी डिवाइस लगाया, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अच्छा क्वेश्चन था, आगे चलते हैं। नाइन पिन प्रिंट हेड में प्रिंट कॉलम को व्यवस्थित किया जाता है, double three four single. Nine print print head में कॉलम को कैसे व्यवस्थित किया जाता है भाई, ठीक है। प्रिंटर की बात करते हैं भाई, प्रिंटर, प्रिंटर एक तो होते हैं आपके इंपैक्ट प्रिंटर जो आवाज करते हैं, एक होते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर जो आवाज नहीं करते, ठीक है। इंपैक्ट प्रिंटर में आपके आ गए डॉट मैट्रिक्स, एक आपके आ गए डेजी व्हील, एक आपका आ गया चेन, एक आपका आ गया लाइन, एक आपका आ गया ड्रम। और नॉन इंपैक्ट में जो साइलेंट प्रकार के जो स्पीड में, ठीक है, सबसे ज्यादा लेजर प्रिंटर, फिर आपका एटीएम मशीन में थर्मल प्रिंटर, ठीक है, फिर यहाँ एक प्रिंटर होता है इंकजेट, इंकजेट प्रिंटर, ठीक है। एक और होता है जो होता है डाई सब्लिमेशन, सब्लिमेशन प्रिंटर, जो आपका लेजर प्रिंटर का ही फास्ट स्पीड है। एक प्रिंटर है जो आपको पूछा नाइन प्रिंट प्रिंट हेड में, तो सिंगल एक होती है, कॉलम में व्यवस्थित किया जा सकता है, एक ही कॉलम में। जो नाइन प्रिंट प्रिंट हेड होगा, प्रिंटर में जो हेड होता है जो अपन देते हैं, जो छपाई के लिए यूज करते हैं, तो उसमें कितना होगा, एक ही होगा। आगे चलते हैं, विकिपीडिया के जनक, देखो एक विकिपीडिया जो साइट है, अब इसको कब इंट्रोड्यूस किया गया, दो हज़ार दो के करीब इसको इंट्रोड्यूस किया ना, ठीक है। अब इसका जो जनक है, इसको बनाया गया फादर ऑफ विकिपीडिया, ठीक है। विकिपीडिया के जनक पूछे गए हैं भाई, विकिपीडिया के जनक मुझे बता दो जल्दी से, आपको आसान क्वेश्चन का आंसर देना है। विकिपीडिया के जनक पूछे गए हैं, फास्ट आंसर दो भाई, है ना। हाँ तो बताओ भाई, यहां देखो डेट आपको एकदम फिक्स बताऊं ना मेरे को, तो फिर दो हज़ार एक यहां कंफर्म होगा, ठीक है। तो वैसे दो हज़ार एक है ना, दो हज़ार दो नहीं है, दो हज़ार दो में ये पूरा विस्तारित रूप में आया, तो दो हज़ार एक होगा। जिमी वेल्स जो है विकिपीडिया के, वो आपके जनक हैं, जिनका नाम क्या रखा गया है, जिमी वेल्स है, ठीक है। ध्यान देना है आपको भाई, जिमी वेल्स है। सर जी क्लिप आर्ट के माध्यम से डॉक्यूमेंट में पिक्चर को ऐड किया जाता है या इंसर्ट किया जाता है, क्लियर करें। क्लिप आर्ट के माध्यम से डॉक्यूमेंट में जो पिक्चर है उनको इंसर्ट किया जाता है, या अपन कहते हैं ऐड, लेकिन वो पिक्चर नहीं है वास्तव में, वो क्लिप आर्ट है। चाहे ऐड कर दो चाहे इंसर्ट कर दो, इंसर्ट ज्यादा बेटर ऑप्शन है क्योंकि ये इंसर्ट टैब में आ रहा था, ठीक है। हाँ, जिम्मी वेल्स है वो विकिपीडिया के संस्थापक है। दो हज़ार एक में इसे डिजाइन किया गया था, दो हज़ार एक में इसे डिजाइन किया गया था, फाउंडेड किया गया था, तो यहां ध्यान देना है। आगे चलें, ठीक है। O F D text document file format पूछा गया है भाई, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, बता दो जल्दी से, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन सा फाइल फॉर्मेट सेट किया गया है, जल्दी से मुझे बता दो। तो ओडीटी फाइल हो गया, ठीक है, कौन सा हो गया, ओडीटी। अब अपन थोड़े से अपन दो तीन क्वेश्चन और हैं जिन पे अपन सीधा चल ले चलते हैं आपको। ये एमएस ऑफिस के क्वेश्चन अपन अलग से डिस्कस करेंगे भाई, ठीक है।
चलो आगे चलो, मेमोरी में किसी भंडारण स्थान तक पहुंचने और उसकी सामग्री प्राप्त करने के लिए आवश्यक औसत समय उसे क्या कहा जाता है? मेमोरी में किसी भंडारण स्थान तक पहुंचने और उसकी सामग्री प्राप्त करने के लिए आवश्यक जो समय है उसे क्या कहा जाता है? Seek time, turn round time. ठीक है, देखो मेमोरी में जैसे आपकी ये मेमोरी है, ठीक है, अब आपको क्या करना है, कोई फाइंड करना है डेटा मेमोरी में से। मेमोरी के डेटा को अगर आप वहां तक पहुंचना चाहेंगे तो वो आपका टाइम कहलाएगा लेटेंसी टाइम। लेटेंसी टाइम यानी डेटा को फाइंड करने में, फाइंड करने में जो समय लग रहा है वो लेटेंसी टाइम है। कहाँ है? अब उस डेटा को फाइंड किया और फाइंड डेटा को मैं रीड करूंगा तो वो मेरा कहलाएगा सीक टाइम। पहले तो फाइंड करने वाला टाइम लेटेंसी टाइम, ठीक है, लेटेंसी टाइम, फिर उसको मैं रीड करूंगा तो वो सीक टाइम। अब देखो एक तो होता है लेटेंसी टाइम प्लस मैं इसमें ऐड कर दूं सीक टाइम, तो दोनों का जो मेरा कॉम्बिनेशन है, भाई मैं फाइंड भी करूं और उसको रीड भी करूं, तो वो मेरा कहलाएगा एक्सेस टाइम। तो यहाँ एक्सेस टाइम पूछा गया है। एक्सेस टाइम होता है अभी डेटा को रीड एंड फाइंड करने के लिए जो समय आपको मिल रहा है उसे अपन एक्सेस टाइम कहते हैं। आगे चले, चलो कौन सा मेमोरी का सबसे नीचे है, ठीक है, जिसका सबसे नीचे पूछा गया है कि भाई which of the memory lowest in memory hierarchy, ठीक है, सबसे ज्यादा स्पीड की बात करते हैं, ठीक है, स्पीड की बात करते हैं, सबसे ज्यादा जो मेमोरी होती है वो होती है रजिस्टर्स, फिर उसके नीचे आपकी आती है कैश, स्पीड की बात कर रहे हैं, फिर आपके आती है रैम, फिर आपके आती है सेकेंडरी, ठीक है, ये इसकी स्पीड है, सबसे तेज स्पीड है, ये स्पीड की बात कर रहे हैं, सबसे तेज स्पीड है, सबसे तेज स्पीड है वो मेमोरी की, वो सबसे तेज है रजिस्टर, फिर धीरे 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 कम होती जाती है स्पीड। सबसे तेज अगर स्पीड की बात करूं मैं तो सबसे तेज स्पीड होती है रजिस्टर की, फिर इससे कम इसकी, फिर इससे कम इसकी, फिर सबसे कम इसकी, तो सबसे तेज स्पीड, ठीक है, हाँ, तो सबसे छोटी पूछा गया है कौन सा मेमोरी सबसे नीचे है, तो नीचे सेकेंडरी मेमोरी है मेरी, नीचे है ना, हाँ, तो यहाँ मेरा बी है वो करेक्ट आंसर है। अब यहाँ सबसे फास्ट मेमोरी कहते हैं इसे, ठीक है, सबसे फास्ट स्पीड मेमोरी। अब इसका जो एक्सेस टाइम है, तो एक्सेस टाइम है, एक्सेस टाइम है, तो वैसे देखा जाए तो एक्सेस टाइम कम होना चाहिए। अगर किसी चीज की स्पीड ज्यादा है तो उसको लगने वाला समय कम ही तो लगेगा। आप भाई कोचिंग आते हो या आप कहीं लाइब्रेरी जाते हो, अगर आप फास्ट जा रहे हो, अगर आप तेज गति से जा रहे हो तो आपको टाइम कम ही तो लगेगा। जो मेमोरी की स्पीड ज्यादा है, जो मेमोरी की स्पीड ज्यादा है उसका एक्सेस टाइम वास्तव में कम होगा, ठीक है। तो एक्सेस टाइम कम है, ठीक है, एक्सेस टाइम इसका कम है, धीरे धीरे एक्सेस टाइम है वो बढ़ता चला जाएगा। तो दोनों चीजें मैंने बता दी, एक्सेस टाइम यहाँ ऐसे बढ़ रहा है ये, ठीक है, तो ये एक्सेस टाइम है वो मेरा कहलाता है, ठीक है। चलो, क्योंकि वो डेटा प्राइमरी मेमोरी से सेकेंडरी में आ रहा है, चाहे सेकेंडरी से प्राइमरी में जा रहा है, तो वो मेरा एक्सेस टाइम कहलाता है, ठीक है। आगे चले, चलो एक लास्ट क्वेश्चन है अपन डिस्कस करेंगे, वो न्यूमैन आर्किटेक्चर is, वो न्यूमैन आर्किटेक्चर क्या है भाई? हाँ, cache memory, CPU and RAM के मध्य वो न्यूमैन एक कंप्यूटर का आर्किटेक्चर दिया था उसने, है ना। एक तो ये दिया था इनपुट होगा, फिर उसमें प्रोसेस होगा, फिर हमें आउटपुट मिलेगा। तो आउटपुट होगा, यहां से तो होगा आउटपुट और यहां से होगा इनपुट, और यहां ये मेरा है सीपीयू, इसमें होगी प्रोसेसिंग। सीपीयू में क्या होगी, नीचे लिख देता हूं ना, सीपीयू में मेरी क्या होगी, प्रोसेसिंग। तो यहां पूछा गया है कि कौन सा आर्किटेक्चर है वो काम में लिया गया था। जल्दी से मुझे आंसर दो। दर्जी की छोरी कह रहे हैं सर आप बहुत अच्छा एक्सप्लेन करते हो, मुझे बहुत कुछ समझ में आया। जल्दी से भाई आंसर दो, फिर समझ में आया तो। सिंगल इंस्ट्रक्शन सिंगल डेटा, यहां ए होगा। फुल फॉर्म इसकी सिंगल इंस्ट्रक्शन, ठीक है, सिंगल जो आपका इंस्ट्रक्शन है, ठीक है, और सिंगल ही आपका क्या है, डेटा है, ठीक है। Single instruction single data, A बिल्कुल वो न्यूमैन आर्किटेक्चर इसको कहते हैं। हाँ बिल्कुल, आगे चले।
तो ये था आपका जो मैंने यहाँ आपको बता दिया था, ठीक है। तो आज की क्लास अपन यही करते हैं समाप्त। मिलते हैं अपन कल इसी समय सात बजे अपनी क्लास होती है, जब अपन अपन हाँ इंस्ट्रक्शन सिंगल डेटा, तो वहां अपन कंप्यूटर के जो Fundamental में जितना पार्ट है वो कवर कर रहे हैं। बाकी के जो क्वेश्चन बचे हैं अपन एमएस ऑफिस वाली क्लास में, वहां एमएस ऑफिस के क्वेश्चन एक साथ डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल अपना बहुत बहुत ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। आपकी एग्जाम का शेड्यूल कुछ दिनों में आने वाला है, इक्कीस जनवरी आपका फिक्स है, ठीक है। आपको ये आज की क्लास है जो अपना Solution कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। आपका जो पॉजिटिव पॉजिटिव कमेंट है वो बहुत मायने रखता है। तो अपना बहुत बहुत ध्यान रखें, मस्त रहें, अच्छे रहें, बिल्कुल टेंशन ना लें। इस बार आपकी जॉब है वो पक्की है। तो thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।